बिहार का यह उपचुनाव क्यों महत्वपूर्ण है अभी इस तारापुर और कुशेश्वर स्थान का विधानसभा? यहाँ पर क्यों इतने युवा नेता से लेकर सीनियर नेता तक लगे हुए हैं पूरे माहौल अपने पक्ष में करने के लिए? इसके पीछे कारण है कि जो नीतीश कुमार की सीटें हैं तैंतालीस सीटें और इकतालीस सीटें जब हो जाएगी तो फिर दो सीटों का कम होगा, उसके बाद मांझी और सहनी की आवश्यकता पड़ेगी। मगर आज कन्हैया कुमार की एंट्री होने वाली होने वाली है कुछ ही घंटों में और सदाकत आश्रम में क्या कुछ कहेंगे उस पर बिहार की राजनीति का बहुत कुछ रेखाएँ खिंच जाएगी, क्योंकि कन्हैया जिस प्रकार से तमाम चीज़ों में तेजस्वी के ऊपर हमला करते हुए नज़र नहीं आते थे, अगर आज तेजस्वी पर हमला करते हुए नजर आए तो तेजस्वी भी जिस प्रकार से कुशेश्वर स्थान में अभी उनकी सभा हो रही है और उनका लगातार जनसंपर्क अभियान चल रहा है, वह लगातार नीतीश कुमार को टारगेट कर रहे हैं, चाहे वह चिराग पासवान हों या फिर तेजस्वी यादव हों। स्वास्थ्य की व्यवस्थाओं को लेकर भी तेजस्वी यादव ने बहुत बड़ी बात कही है और शिक्षा व्यवस्था को लेकर भी। भले ही उन्हें बीजेपी और जदयू के नेता उन्हें शिक्षा की बात करने से मना करते हों, क्योंकि वह खुद ही आठवीं नौवीं पास की बातों को लेकर बार-बार शिक्षा के जब वह बात करते हैं तो उन पर कई आरोप लग जाते हैं तेजस्वी यादव के ऊपर। मगर यह भी एक सच्चाई है कि तेजस्वी यादव की पार्टी राष्ट्रीय जनता दल बिहार की अभी विधानसभा में सबसे बड़ी पार्टी है और पिछले बार भी सबसे ज़्यादा सीटें जीत कर आई थी, इसमें कोई शक नहीं है। तो और फिर भी तेजस्वी विपक्ष के नेता हैं। तो अब एक बात और चल रही है कांग्रेस और विपक्ष के तरफ से कि तेजस्वी यादव का साठगांठ बीजेपी से चल रहा है, तमाम तरह की बातें चल रही है। उसी के बीच पप्पू यादव का प्रेस कॉन्फ्रेंस लगातार हो रहा है और वह कांग्रेस के प्रचार के लिए कुशेश्वर स्थान और तारापुर में उतरने वाले हैं। कन्हैया का आज के वक्तव्य के बाद देखेंगे कि क्या कुछ करते हैं तारापुर और कुशेश्वर स्थान में। कांग्रेस ने प्रियंका गांधी और राहुल गांधी को अभी बिहार विधानसभा के उपचुनाव से दूर रखा है। वहीं bhaktcharandas का जिस प्रकार से आरजेडी के नेता और तेजस्वी यादव को लेकर निशाना बनाए हैं, कई आरजेडी के नेता ने bhaktcharandas को जिम्मेदार ठहराया है बिहार में महागठबंधन टूटने को लेकर, और कन्हैया का कांग्रेस में आना यह राष्ट्रीय जनता दल के नेता बर्दाश्त नहीं कर पाए। इस बात भी, इस बात में भी सच्चाई है, क्योंकि उन्हें यह पता है कि तेजस्वी का रसूख तभी शायद बना रह सकता है या ज़्यादा बना रह सकता है जब तक कन्हैया कुमार, अ, कन्हैया कुमार बिहार ना आ जाएं तब तक। वहीं चिराग पासवान आज तारापुर जाने वाले हैं और तारापुर में क्या कुछ करते हैं, क्योंकि कुशेश्वर स्थान में लगातार नाव से लेकर तमाम तरह के उन्होंने, आ, अपनी जनसभा और यात्रा की है, तो उसको लेकर जो एक प्रभाव है वह अब चुनाव परिणाम के वक्त ही दिखेगा, चाहे वह आरजेडी हो, जदयू हो या फिर चिराग की पार्टी हो या फिर प्लुरल्स हो। अब जो पप्पू यादव की बातें आ रही है कांग्रेस में मर्जर, मर्जर को लेकर, यानी कि कांग्रेस में मर्ज कर रही है पार्टी, अब पप्पू यादव कांग्रेस ज्वाइन ही नहीं करेंगे, मर्ज कर जाएंगे। वहीं पप्पू यादव की तरफ से एक बात और आ रही है कि वह जम्मू और कश्मीर भी जा सकते हैं, जिस प्रकार से वहाँ पर जो माहौल ख़राब है उसको लेकर वह प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर सकते हैं। अब तक की यही खबरें हैं, और भी तमाम बातें वह करते रहते हैं और जो, जो भी बातें हैं, मगर आज जो महत्वपूर्ण बातें हैं वह कन्हैया कुमार का बिहार आने को लेकर है।
और भी सियासी गलियारों में बहुत चीज़ें चल रही है, उसमें tejasviyadav का जो वीडियो वायरल हुआ है मछली पकड़ते हुए और लगातार धान के खेतों तक जाते हुए, तो वो कहीं ना कहीं लालू प्रसाद यादव भी उसी प्रकार से किया करते थे। कहीं पर भी उतर कर पान के और चाय के दुकान पर चाय पी लिए, पान के गुमटी पर उतर कर पान खरीद लिए, तो उससे एक माहौल बनता है कि नेता हमारी ही तरह है जो उतर कर आ रही हैं, वह हमारे ही तरह लग रहे हैं। वहीं आज के बिहार पॉलिटिकल अपडेट्स में और भी बहुत कुछ है, मगर सबसे ज़्यादा जो सुर्खियां बटोर रही है वह है कन्हैया। क्या कुछ कहने वाले हैं, कुछ ही घंटों में यह साफ हो जाएगा कि कन्हैया का मूड मिजाज किधर है और कन्हैया किसे हराना चाहते हैं। सबसे बड़ा सवाल यह है कि यहाँ पर युवाओं की दाव लगी हुई है, चाहे वह चिराग पासवान हों, tejasviyadav हों या फिर कन्हैया हों। ये जो तीन नेता हैं, तीन प्रमुख नेता जो बिहार के अभी जो चल रहे हैं, उसमें कागजी तौर पर सबसे मजबूत tejasviyadav हैं। वहीं देश भर में घूम घूम कर जिस प्रकार से तमाम प्रवक्ताओं को और संघ और बीजेपी के लोगों को कह सकते हैं कि मुंह बंद करा देने वाले कन्हैया हैं। वहीं जिस प्रकार से नीतीश कुमार के ऊपर प्रहार करते हुए नजर आते हैं चिराग पासवान, वह लगातार नीतीश कुमार की पोल खोल करते रहते हैं। स्वास्थ्य व्यवस्था और शिक्षा व्यवस्था को लेकर तमाम रूपों में नीतीश कुमार की किरकिरी हो चुकी है, मगर एक जो सबसे ज़्यादा नीतीश कुमार को जो फ़ायदेमंद कराती है चुनावों में, वह कराती है लालू प्रसाद यादव का कार्यकाल। जब उस कार्यकाल को लो, लोग याद करते हैं या सोचते हैं तो एक माहौल सा बन जाता है और कहीं ना कहीं जो सरकारी तंत्र थी उस वक्त पूरी तरह से चरमरा गई थी। इसका लाभ कई बार नीतीश कुमार को मिलता हुआ नजर आता है और ये बातें जदयू के नेता और बीजेपी के नेता जनता को भूलने नहीं देना चाहते हैं। 90 से 2005 का कार्यकाल, जिसमें कानून व्यवस्था में जिस प्रकार से खामियां आई थी उस वक्त कहा जाता था, और कई ऐसे साक्ष्य भी मिले हैं कि वह उस वो वो जंगल राज का कई लोग उपमा देते हैं। नीतीश कुमार खुद ही आतंकी राज बता चुके थे, मगर फिर भी लालू प्रसाद यादव के साथ मिलकर 2015 में सरकारें बनाई। तो ये बातें भी समझ में आई कि अगर वह जंगल राज थे तो फिर आप उनके साथ क्यों गए। और जिस प्रकार से लालू प्रसाद यादव भी आज नीतीश कुमार की आलोचना करते हुए नजर आ रहे हैं, चाहे वह भले ही दिल्ली में हों, मगर दिल्ली से ही वह कह सकते हैं कि राष्ट्रीय जनता दल को हवा भरते हुए नजर आ रहे हैं। स्वास्थ्य के कारणों के अलग-अलग वजहों से यह जुड़ाया गया है और भी तमाम पॉलिटिकल अपडेट हम लाते रहेंगे और भी हम सुनाते रहेंगे। फिलहाल ये बातें हैं बिहार का उपचुनाव क्यों महत्वपूर्ण है। कई नेताओं की साख दांव पर लगी हुई है, सभी नेता अपने अपने दौरे के लिए जाने वाले हैं। नीतीश कुमार भी 25 और 26 को जाएंगे। हम पिछले खबरों में हम सुना चुके हैं बिहार पॉलिटिकल अपडेट्स में। आप बने रहिएगा Jhakas Bharat के साथ। मेरा नाम हुआ रविकांत, धन्यवाद।